वेल, जवान की सुपर सक्सेस के बाद ना कुछ ऐसे डायरेक्टर्स हैं जो shahrukh khan के नाम का इस्तेमाल करके अपनी मूवीज को हिट कराने की कोशिश कर रहे हैं। वेल, अभी अभी एक स्टेटमेंट आया है, एक डायरेक्टर का नाम बताऊंगा बाद में, लेकिन पहले वो स्टेटमेंट सुन लो। वो स्टेटमेंट में उस डायरेक्टर ने यह कहा है कि 1988 में amitabh bacchan की जो शहंशाह नाम की मूवी आई थी, उसके बाद से बॉलीवुड में इंडियन कल्चर को ख़त्म करने की जैसे कसम खा ली है। एक के बाद एक के बाद एक ऐसी मूवीज आज तक आई जा रही है जो इंडियन कल्चर्स को ठेस पहुंचा रही है, इंडियन कल्चर को बर्बाद कर रही है और उसने पूरी तरीके से हमारे देश को बर्बाद कर दिया है। और इस कल्चर को बर्बाद करने में amitabh bacchan के अलावा दो और लोगों का हाथ है, वो है karan johar और shahrukh khan. इनफैक्ट shahrukh khan, karan johar ने तो ऐसी मूवीज बनाई है जो कि पूरी तरीके से भारत के कल्चर को खत्म करने वाली है। और shahrukh khan तो जहां भी जाते हैं वो तो सलाम ही करते हैं, यानी वो पक्के मुसलमान हैं, वो कभी नमस्ते बोलते ही नहीं, और हमारे भारत का तो कल्चर सबको नमस्ते बोलने का है। वेल, ये जो स्टेटमेंट दिया है ये दिया है the Kashmir file के डायरेक्टर vivek agnihotri ने।
Shah Rukh Khan never says namaste. He only says salam salam.
Namaskar. I'm, I'm a movie star. I'm 51 years of age.
Well, अब ये स्टेटमेंट vivek agnihotri ने क्यों दिया ये तो शायद आप खुद भी समझ सकते हो। इनकी मूवी 28 तारीख को रिलीज होने के लिए तैयार है, वैक्सीन वॉर। तो वेल, मुझे ये लगता है कि vivek agnihotri इस तरीके का स्टेटमेंट देते हैं तो ज़रा एक बार ये देख लेते हैं कि vivek agnihotri ने कौन-कौन सी मूवीज पास्ट में डायरेक्ट करी है। वेल, इन्होंने एक मूवी बनाई है जिसका नाम है चॉकलेट। चॉकलेट तो आपने देखी होगी। उसके बाद इन्होंने मूवी बनाई है दन दनादन गोल। इस मूवी के अंदर इन्होंने अपना क्रिस्टियानो रोनाल्डो और अपना मेसी खड़ा कर दिया था अरशद वारसी और जॉन अब्राहम के लुक में। वेल, चलो ठीक है, ये भी मैं पचा लेता। इसके बाद ये लेकर आए हेट स्टोरी, और हेट स्टोरी के बाद ये लेकर आए मूवी जिद, और इन दोनों मूवी में इन्होंने क्या इंडियन कल्चर को शो किया है वो तो दुनिया जानती है। तो वेल, आप अगर ऐसा स्टेटमेंट किसी एक्टर के बारे में बोल रहे हो जो खुद एक तरीके का लेजेंड है, karan johar के बारे में मैं नहीं जानता, लेकिन amitabh bacchan एंड shahrukh khan इन्होंने लाइफ में कुछ अचीव किया और अपने बलबूते पर अचीव किया है, तो इनके नाम का इस्तेमाल करके अपनी मूवी का प्रमोशन, वेल मैं नहीं मानता कि ये ठीक बात है। vivek agnihotri की इस मूवी का ट्रेलर मैंने भी देखा और ये ट्रेलर मुझे अच्छा लगा। यानी अगर आपकी मूवी वैक्सीन वॉर में दम होगा तो वो चलेगी, जैसे the Kashmir files में दम था तो वो मूवी पैसे कमा गई और आपको नेशनल अवार्ड जीता गई। अब अगर वैक्सीन वॉर में दम होगा तो ये मूवी भी चलेगी, जैसे द केरला स्टोरीज चली थी। तो आपकी मूवी को चलाने के लिए किसी एक्टर के ऊपर इस तरीके का कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट देना और हिंदू मुसलमान करना, I think ये गलत बात है। वेल, आपका इस पूरे मैटर में क्या कहना है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना है। मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा ये भी कमेंट सेक्शन में जरूर बताना।